तो साथियों फाइनली असम राइफल की तरफ से ITI tenth twelfth male female सभी के लिए वैकेंसी निकल कर आई है। तो इस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पीरियड में असम राइफल ने थोड़ी सी हमें राहत दी है कि हाँ गवर्नमेंट नौकरी निकल कर आई है सभी विभाग की तरफ से। तो ये जो वैकेंसी है ग्रुप सी और ग्रुप डी पोस्ट पे होगी, स्टेट वाइज वैकेंसी है। अगर आप यूपी के हैं, बिहार के हैं, मध्य प्रदेश के हैं, झारखंड के हैं, तो अपना इन्होंने क्या कर दिया है, सभी कॉलमों में डाल दिया है कि बिहार में इतनी वैकेंसी है, आईटीआई की फील्ड में इतनी वैकेंसी है, झारखंड में इतनी वैकेंसी है। तो डिटेल नोटिफिकेशन देखते हैं जो कि असम राइफल की तरफ से आया है। मैं असम राइफल की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं, तो जैसे ही आप यहां क्लिक करेंगे तो इस पर आप देख लीजिएगा, तो ये असम राइफल की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ होने वाली है। तो ये जो नोटिफिकेशन है आपको कहां मिलेगा जी, यहां मिलेगा। तो ये जो वैकेंसी निकल कर आई है ट्रेड्समैन पद पर निकल कर आई है, डेटेड 10 अक्टूबर को होगा। 19 नवंबर 2023 से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया, बट ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से होंगे आपके, 21 अक्टूबर 2023 से चालू होने वाले हैं और लमसम लमसम नवंबर के 19 या 18 तारीख तक इसकी लास्ट डेट हो। क्लियर। तो इस सभी इन्होंने अच्छी तरीके से यहाँ इन्होंने डाल दिया है कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप यहाँ पे इस पे देख सकते हैं। तो इसमें क्या है, एप्लीकेशन क्या होगा, वेबसाइट पर जाकर आप करेंगे। एसबीआई जो बैंक काउंटर होगा पीईटी से मांगा। पीईटी का मतलब क्या होता है, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट इसमें मांगा गया है। तो यहां मैं आपको डिटेल में जरा नोटिफिकेशन को बताने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आप सभी के लिए बताना चाहता हूं। आईटीआई के इंस्ट्रक्टर में, झारखंड इंस्ट्रक्टर में पदों पर बहुत जल्दी वैकेंसी निकलने वाली है। तो अगर आप टीचर बनना चाहते हैं, उत्तराखंड के अगर आप निवासी हैं, तो Info Trade Application पे 15 अक्टूबर से आपकी Live Classes चालू हो गई है। कितने बजे, 9 पीएम पे, जिसमें हमने आपको chapter wise MCQ, PYQ, mixed MCQ, doubt session, free PDF downloaded, GIF और इमेजेस के साथ हर संभव हार्ड से हार्ड टॉपिक को प्रयास किया है कि उसे छोटे शब्दों में आप तक पहुंचाया जा सके। तो अगर आप ये शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से आज ही Info Trade Application को डाउनलोड कीजिएगा और सभी टीचर्स आपको कहां मिलेंगे, ऑनलाइन क्लासेस में मिलेंगे। चलिए जी, चलते हैं अपने आज की टॉपिक की तरफ, आप आज की वैकेंसी की तरफ। तो यहाँ इन्होंने बिल्कुल अच्छी तरह मांगा गया है, तो डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों पर यहाँ वैकेंसी निकल कर आई है। तो मैं जरा एक आपको पीईटी बता देता हूं कि पीईटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा आपके किसके लिए, हविलदार के लिए एक्स असिस्टेंट हविलदार सर्वेयर आईटीआई। ओके, देखो आईटीआई की कौन सी पोस्ट है इसमें, सर्वेयर होगी, राइफलमैन होगी, प्लम्बर होगी, लाइनमैन होगी। तो सभी कैटेगरियां इसमें डाल दिया है कि आपकी मेल है तो आपकी हाइट इतनी होनी चाहिए, ठीक है, इतना होना चाहिए। तो आप देख लीजिएगा कि किस किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। राइफलमैन की अगर आप कर रहे हैं तो मेल है तो आपकी इतनी हाइट आपकी कम से कम होनी चाहिए। ओके, तो इसमें से जो इंपॉर्टेंट चीज है वो मैंने आपको यहां बता दी है। क्लियर? चलो तो मैं सीधा आपको इसके कहां ले चलता हूं। तो एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो एप्लीकेशन फीस इसमें कितनी होने वाली होगी, जो एसबीआई के द्वारा होगी आपकी ओनली एंड ओनली हंड्रेड रुपीज होने वाली है। जो हमारे एससी एसटी कैंडिडेट्स होते हैं उनके इसमें कोई भी फीस नहीं लगने वाली है, ठीक है, क्योंकि ये पीडीएफ साथियों थोड़ी बड़ी है तो इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करके आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या-क्या मांगा हुआ है। क्लियर? चलिए तो सीधा मैं चलता हूं आपको कि सबसे पहले इसमें क्या होगा। तो सबसे पहले इसमें क्या होने वाला है, हमारा जो ट्रेड टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट यानी स्किल टेस्ट होगा। किसके लिए? Trade test for tradesman personnel will be conducted of the completion of PET and PST। यानी पीईटी यानी फिजिकल जो आपका टेस्ट होता है, दौड़ भाग जिसमें हाइट चेस्ट मापी जाती है, उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट के बाद आपको फिर इसमें रिटन टेस्ट होगा जो कि आपके 100 मार्क्स का होगा। जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 35% लाना अनिवार्य है, एससी एसटी वालों के लिए आपको 33% लाना अनिवार्य है। The candidate who are successful in PET, जो पीईटी में सक्सेसफुल होंगे डॉक्यूमेंटेशन में, ट्रेड स्किल टेस्ट में, written test will be shortlisted in the next stage. वो ही कहां जाएंगे, आपके नेक्स्ट पड़ाव पर जाएंगे। और written test will be about 4 times in the number of vacancy. Okay, तो यानी एक सीट पर आपको 4 स्टूडेंट इसमें बैठाने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको जैसे देखिए आंध्र प्रदेश है तो आंध्र प्रदेश में इन इन पोस्टों पर वैकेंसी निकली है। वारंट ऑफिसर, राइफलमैन, प्लम्बर जिसे बोलते हैं। अरुणाचल प्रदेश है तो वारंट ऑफिसर, राइफलमैन, नायब सूबेदार, वारंट ऑफिसर, राइफलमैन। तो ये सारे स्टूडेंट्स क्या होंगे, तो यहाँ पीईटी का ये जो क्राइटेरिया है ना इनका, ये जो इन्होंने क्राइटेरिया फिक्स किया है आपको फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट का, तो आप देख सकते हैं कि अगर आप मेल कैंडिडेट होंगे तो 5 किलोमीटर आपको कितने में मिनट में दौड़ना है, 24 मिनट में दौड़ना है। जो फीमेल कैंडिडेट होंगे उनको 1600 मीटर या 1.6 किलोमीटर 8.5 मिनट में दौड़ना है। तो ये सब देख लीजिएगा। तो जितने भी आप कहीं के भी आप निवासी है, तो कोई भी अगर आप पीईटी ओके या पीएसटी को आप कर रहे हैं तो यहाँ आप एक्चुअल तरीके से इसे देख सकते हैं। तो मैं ले चलता हूं आपको कहां जी, आईटीआई वाली वैकेंसी पर, कि कहां से हमारी आईटीआई वाली वैकेंसी निकल कर आई है। तो आंध्र प्रदेश वाले, अरुणाचल प्रदेश वाले, ठीक है, असम वाले, बिहार वाले, तो ये सभी स्टूडेंट्स जो जो यहां से बिलोंग करते हैं वो देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो सीधा चलता हूं मैं कहां आपको आईटीआई वाले स्टूडेंट्स के लिए, तो आईटीआई वाले स्टूडेंट्स के लिए इसमें क्या होने वाला है, तो आईटीआई वाले स्टूडेंट्स होंगे तो सबसे पहले कौन कौन से इसमें फॉर्म फिल कर पाएंगे, जो मेरे इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के होंगे, ठीक है, प्लम्बर वाले होंगे, सर्वेयर वाले होंगे और एक्सरे असिस्टेंट या टेन प्लस टू वाले स्टूडेंट्स आपको यहाँ एप्लीकेबल होंगे। एज लिमिट क्या होनी चाहिए इसमें, 20 से 28, प्लम्बर में 18 से 23 साल इसमें एज लिमिट मांगी गई है। ओके, तो ड्राफ्टर मैकेनिकल वाले स्टूडेंट्स हो गए, लाइनमैन हो गया, तो ये सब स्टूडेंट्स हो गया आपके पास, इनके पास आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। तो अगर आपने लाइनमैन से आईटीआई करी हुई है, ओके, तो अगर आईटीआई करी हुई है तो उस फॉर्म को आप फिल कर सकते हो। तो महाराष्ट्र में इतनी वैकेंसी है, मणिपुर में इतनी है, मेघालय में इतनी है और मिजोरम में इतनी है। तो ये सारी आप देख लीजिएगा। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो अगर आप जैसे त्रिपुरा में, उत्तर प्रदेश के अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो उत्तर उत्तर प्रदेश में आप किस किस में कर सकते हैं, दसवीं बारी में आप इन पोस्टों पर एप्लीकेबल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे त्रिपुरा के, तो त्रिपुरा में मेरे जो प्लम्बर वाले स्टूडेंट्स होंगे वो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यहां बस सबसे ज्यादा जो उसमें मांगा गया है, तो सबसे ज्यादा इसमें जो इलेक्ट्रिशियन वाले स्टूडेंट्स हैं वो इस फॉर्म को ज्यादा सबसे ज्यादा फिल कर पाएंगे, ठीक है, क्लियर। तो ये अच्छी बात है कि यहां से फाइनली कुछ निकल कर आया है, गवर्नमेंट जॉब होगी और ये फाइनली मेल फीमेल सभी के लिए होने वाली है। जैसे ट्रेड आपकी ड्राफ्टमैन हो गई, ठीक है, तो ड्राफ्टमैन वाले स्टूडेंट्स भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ओके जी, चलिए तो आज के लिए इतना ही। तो फाइनली कुछ इस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के पीरियड में कुछ एक अच्छी न्यूज आई है। तो साथियों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं तब तक अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय टू ऑल।